स्वागत है आप सभी का scope360 चैनल पर। मैं हूं शिव कुमार यादव। 1000 इतिहास के प्रश्नों के बुलेट सीरीज का सातवां पार्ट मैं आप सबके सामने लेकर प्रस्तुत हूं। बचे हुए दिनों में जो वीडियोज़ में दिया जा रहा है आप उसे अच्छे से क्लियर करिए। मैं विश करूंगा कि आपको मेन कैंपस ज़रूर मिले। तो चलिए जल्दी से अब क्वेश्चनों को स्टार्ट करते हैं। हमारे सामने पहला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। तो प्रश्न में लिखा है, सिंधु घाटी सभ्यता के एक बंदरगाह की खोज हुई है। ऑप्शन ए रंगपुर में, ऑप्शन बी कालीबंगा में, ऑप्शन सी लोथल में एंड ऑप्शन डी रोपड़ में। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो दिख रहा है वो है आपका लोथल। नंबर नेक्स्ट जो है आपका, निम्नलिखित में से किसकी पूजा वैदिक आर्यों के द्वारा नहीं की जाती? तो वैदिक आर्य जो हैं किनकी पूजा नहीं करते हैं? तो सही जवाब होगा कृष्ण की। नंबर नेक्स्ट की बात अगर हम करेंगे तो अगला प्रश्न हमारे सामने दिख रहा है, निम्नलिखित में से कौन परंपरा के अनुसार महाभारत का लेखक माना जाता है? तो महाभारत के लेखक जो हैं वो वेद व्यास हैं, और रामायण की बात करें तो वो वाल्मीकि हैं, और रामचरितमानस को की रचना जो है वो तुलसीदास ने किया है। नंबर नेक्स्ट, पार्श्वनाथ के उपदेशों में कौन सा सिद्धांत महावीर ने जोड़ा? तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब होगा ब्रह्मचर्य। ठीक है, क्या होगा? ब्रह्मचर्य। नंबर नेक्स्ट की बात करें, बुद्ध ने कहाँ पर ज्ञान प्राप्त किया? तो बुद्ध को कहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति हुई? तो इसका सही जवाब होगा बोध गया। ठीक है, नंबर नेक्स्ट जो है हमारा अगला प्रश्न, भारत में बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा प्रचलित करने वाले प्रथम शासक थे। तो इसको तो हमने जीके में कई बार कराया, कराया है। यहाँ कुषाण दिख रहा है और मौर्य दिख रहा है, यहाँ पर सातवाहन दिख रहा है, गुप्त दिख रहा है। तो इस प्रश्न का यहाँ पर जो सही जवाब हमको दिख रहा है 181 क्वेश्चन में, वो ऑप्शन नंबर डी गुप्त दिख रहा है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब गुप्त हो जाएगा। नंबर नेक्स्ट है, प्रयाग प्रशस्ति है समुद्रगुप्त मौर्य की, अशोक की, समुद्रगुप्त की, स्कंदगुप्त की। चार ऑप्शन हमारे पास हैं। इन चार ऑप्शनों में से जो सही ऑप्शन होगा उसी पर हमें एक टिक करना होगा। तो ये यहाँ पर है समुद्रगुप्त की। नंबर नेक्स्ट, मिहिर भोज किस राजवंश का था? तो इसका सही जवाब है गुर्जर प्रतिहार।
नंबर नेक्स्ट है, पाल वंश का सबसे महान शासक था, तो ये धर्मपाल जो है सबसे महान शासक था। नंबर नेक्स्ट जो है आपका, चोल नरेश मुख्यतः पूजक थे, तो चोल नरेश जो थे वो किसके पूजक थे? शिव के, भगवान शिव के पूजक थे, ये बात ध्यान दीजिएगा। नंबर नेक्स्ट हमारे पास जो है 186 क्वेश्चन जो है उसमें लिखा है, किसने बाजार नियंत्रण प्रणाली प्रारंभ किया? तो बाजार नियंत्रण प्रणाली जो है वो अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी, मैं किसी वीडियो में इसको खिजली बोलता था, नहीं खिलजी। नंबर नेक्स्ट, दक्षिण भारत के कुछ भाग्यों को जीतने वाला, कुछ भागों को जीतने वाला प्रथम मुस्लिम शासक था, तो इसका सही जवाब होगा अलाउद्दीन वही खिलजी, खिजली नहीं। नंबर नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि तुगलक बाद की स्थापना किसने की? तो यहाँ कई तुगलक हैं, तो इसमें से कोई एक तुगलक ही होगा, तो गयासुद्दीन तुगलक सही जवाब होगा। मोहम्मद बिन तुगलक की प्रतीक मुद्रा बनी थी, काहे की बनी थी भैया? तो ऑप्शन है तांबे की, जो सही होगा। भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक था, तो मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? वही स्टार्ट करेंगे, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का बेटा अकबर, अकबर का बेटा शाहजहां, शाहजहां का बेटा जहांगीर और जहांगीर का बेटा औरंगजेब। तो बाबर से स्टार्ट किया तो बाबर ही सही होगा। नंबर नेक्स्ट 191 क्वेश्चन की बात करेंगे। मनसबदारी प्रथा को आरंभ किसने किया था? मैंने जीके में इसको ऑलरेडी पहले से बता रखा है, तो जवाब होगा अकबर ने। गीता का फारसी में अनुवाद किसने कराया? तो इस प्रश्न का जवाब यहाँ पर जो दिख रहा है दारा शिकोह ने, तो ये प्रश्न का सही जवाब होगा दारा शिकोह ने। सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में भारत पर किसने आक्रमण किया था? तो सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में भारत पर जो आक्रमण है वो नादिर शाह ने किया था। नंबर नेक्स्ट जो है, दिल्ली पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया और मुगल सम्राट की स्थिति मात्र कैदी जैसी रह गई, ऐसी स्थिति किस वर्ष में हुआ? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा 1803 ईस्वी में। नंबर नेक्स्ट आपका है, औरंगजेब का उत्तराधिकारी हुआ, तो औरंगजेब का उत्तराधिकारी जो है बहादुर प्रथम, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बहादुर प्रथम हुए, ठीक है।
नंबर नेक्स्ट हमारा है प्लासी का युद्ध किस वर्ष हुआ? तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। नंबर नेक्स्ट है हमारा रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ था, तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में पास हुआ था। नंबर नेक्स्ट है हमारा एक आधुनिक भारतीय नेता के बारे में कहा जाता है कि इस देश में बुद्धिवाद का युग उनके साथ प्रारंभ हुआ, वह नेता था। सही जवाब राजा राम मोहन राय। ठीक है, नंबर नेक्स्ट आपका है स्वामी दयानंद ने स्थापित किया। स्वामी दयानंद, इनका पूरा नाम स्वामी दयानंद सरस्वती, आर्य समाज की स्थापना इन्होंने किया था। ब्रह्म समाज की स्थापना जो है यही शायद राजा राम मोहन राय ने किया था। और रामकृष्ण परमहंस जो स्थापना है इसका स्वामी विवेकानंद ने। प्रार्थना समाज का मुझे नहीं पता है, प्रार्थना समाज का अगर किसी बच्चे को पता होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा। नंबर नेक्स्ट, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रधान कार्यालय था, कार्य कार्यालय था। तो सही जवाब यहाँ पर जो होगा वो अडयार में था, यह आपका सही जवाब होगा। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो के लिए करिए थोड़ा सा इंतजार, मिलेंगे कुछ पलों के बाद। Thank you so much, जय हिंद, वंदे मातरम।